So hi guys, this is Himanshu from Digital About and welcome to the eighth video of our tutorial WordPress tutorial for beginners. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम एक service page कैसे बनाएंगे। अगर आपके साइट में आप अपने क्लाइंट को या आप अपने कस्टमर को किसी भी टाइप का सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो उसके लिए आपके साइट में एक service page होना बहुत ज़रूरी है गाइस। तो वही हम इस वीडियो में देखेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, पहले हम अपने डैशबोर्ड पे आएंगे, देन पेजेस पे आएंगे एंड ऑल पेजेस, उसके बाद अपने service page पे आएंगे and then edit with Elementor. तो हमारा अभी service page ब्लैंक है। अब हम यहाँ पे गाइस फ्रॉम स्क्रैच नहीं बनाएंगे, हम यहाँ पे एक elementor के फ्री टेम्पलेट को यूज़ करेंगे। तो उसके लिए हम इस टेम्पलेट वाले बटन में आएंगे एंड देन क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे लेट्स हम सर्च करते हैं सर्विस। तो यहाँ पे बहुत सारा service page आपको मिल जाएगा। इसमें से बहुत सारे प्रो हैं गाइस, बट हम ट्राई करें कि हम फ्री वाला एक अच्छा ढूंढें। सो आई थिंक मुझे ये वाला सही लग रहा है गाइस, तो हम यहाँ इंसर्ट पे क्लिक करेंगे एंड देन गाइस ये पूरा का पूरा टेम्पलेट हमारा इंसर्ट हो गया है। ठीक है, अब गाइस हम इस टेम्पलेट को अपने हिसाब से एडिट करना स्टार्ट करेंगे। तो पहले तो ये मुझे बैकग्राउंड यहाँ पे चेंज करना है। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम अगेन यहाँ पे आएंगे, सिक्स डॉट्स पे राइट क्लिक करेंगे, एडिट हीरो करेंगे, स्टाइल में आएंगे और हम इस बैकग्राउंड इमेज को यहाँ पे रिमूव करेंगे। ठीक है, और हम गाइस यहाँ पे ग्रेडियंट यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ ग्रेडियंट पे आएंगे, उसके बाद हम उसके बाद यहाँ पे अपना पहला कलर चूज़ करेंगे ग्रेडियंट वन और सेकंड कलर ग्रेडियंट टू। हमने अपना ये प्राइमरी कलर पिछले वीडियो में सेट किया था। अब हम गाइज़ यहाँ पे इसको चेंज करेंगे। तो लेट्स से यहाँ पे हम लिखते हैं, ठीक है, और हम इस यहाँ पे लोगो को रिमूव करेंगे, राइट क्लिक डिलीट, और हम इसके टेक्स्ट को चेंज करेंगे। सो हमने फिक्स किया था कि हम सारे हेडिंग को रेलवे में रखेंगे। तो हम स्टाइल में आएंगे, टाइपोग्राफी, एंड यहाँ पे रेलवे, रेलवे, ओके। इसका स्पेसिंग बहुत ज़्यादा है तो इसका स्पेसिंग थोड़ा कम करेंगे। हम यहाँ पे आएंगे लेटर स्पेसिंग में और इसे कम करना स्टार्ट करेंगे, लेट्स से यप, ठीक है। और हम गाइस इसे अपर केस नहीं करेंगे, इसे हम डिफ़ॉल्ट रखते हैं, ठीक है। और ये नीचे का स्पेसिंग बहुत ज़्यादा है, इसे हम थोड़ा कम करेंगे। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, एडिट हेडिंग करेंगे, एडवांस में आएंगे, देखिए यहाँ पे हंड्रेड है, लेट्स से हम इसे यहाँ पे फिफ्टी करते हैं, ओके। तो ये बहुत नीचे आ गया, हम इसे हंड्रेड रखते हैं और एक काम करते हैं, हम इस पार्ट को ऊपर लाते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे आएंगे, right click, edit and advance, उसके बाद हम इस मार्जिन में आएंगे, इसको अनचेक करेंगे एंड देन हम इस बॉटम को थोड़ा बढ़ाते हैं, लेट्स से ट्वेंटी फाइव, ठीक है, हम थर्टी भी कर सकते हैं but twenty five is fine. उसके बाद गाइस हम इस पूरे सेक्शन को थोड़ा कम करेंगे, तो हम यहाँ पे आएंगे, right click, edit hero, layout, and then इस मिनिमम हाइट को हम फाइव हंड्रेड से लेट्स से फोर हंड्रेड करते हैं। ठीक है, उसके बाद ये गाइस काफ़ी ऊपर आ गया है, तो अब हम इसे थोड़ा नीचे करेंगे। तो उसके लिए हम अगेन यहाँ पे आएंगे, एडिट हेडिंग, एंड देन पहले इसे ज़ीरो करते हैं यहाँ पे, एंड देन यहाँ से बॉटम से हम थोड़ा इसे कम करेंगे। सो आई थिंक सेवेंटी और सिक्सटी, ज़ीरो काफ़ी नीचे हो गया, हम इसे ट्वेंटी रखते हैं गाइस। ठीक है, अब ये सही लग रहा है। एंड देन हम अपडेट पे क्लिक करते हैं और अब देखते हैं कि ये हमारा कैसा दिख रहा है। तो हम यहाँ पे आएंगे, प्रीव्यू चेंजेस। ठीक है गाइस, अब हम थोड़ा बटन को यहाँ पे सही कर लेते हैं एंड देन हम ट्राई करेंगे कि हम इसके नीचे एक लाइन भी दे सकें, क्योंकि आप देखोगे हमारे सारे हेडिंग्स में नीचे पे एक डिवाइडर दिया हुआ है, यहाँ पे भी एंड देन यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। सो वो कंसिस्टेंसी हम चाहेंगे यहाँ पे भी मेंटेन रखने का। एंड पहले हम इस बटन के डिज़ाइन को ठीक करते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे अपने होम पेज में and then edit with Elementor में आएंगे। हम इसी के बटन के स्टाइल को वहाँ पे कॉपी करेंगे। आप देखो ये कितना इजी है कि हम एक पेज के बटन के स्टाइल को दूसरे पेज में कॉपी कर सकते हैं। जैसे कि मैं दिखाऊं, हम यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक कॉपी, अगेन हम सर्विस पेज में गए, राइट क्लिक पेस्ट स्टाइल। देखो गाइस, सिमिलरली यहाँ पे भी right click paste style, and अब ये गाइस बहुत सही लग रहा है। हम चाहेंगे तो हम इसे एक लाइन में भी ला सकते हैं। Right click edit button style में आते हैं, देन हम इसके टाइपोग्राफी में आके इसका साइज़ को थोड़ा कम करते हैं। लेट्स से ओके सेवन एटीन सिक्सटीन रखते हैं। राइट क्लिक एंड देन हम इसके टेक्स्ट को यहाँ पे चेंज करते हैं। तो ये सही है। हम यहाँ पे डालते हैं लेट्स से कॉन्टैक्ट अस और कॉल अस, ठीक है, और हम इसको बीच में लाएंगे और हम इसे लेफ़्ट पे ले आते हैं फिर। ठीक है, अब ये गाइस सही लग रहा है। अपडेट देखते हैं हमारे यहाँ पे कैसा दिख रहा है। ठीक है गाइस, ये काफ़ी सही दिख रहा है यहाँ पे। ओके एंड देन अब चेक करते हैं कि ये हमारा फ़ोन में, ओके उससे पहले यहाँ पे हमें एक डिवाइडर को डालना है। तो यहाँ पे आएंगे डिवाइडर, ठीक है। एंड देन हम इसके साइज़ स्टाइल को चेंज करेंगे। तो हम अगेन अपने होम पेज में आएंगे, यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक कॉपी, यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक पेस्ट स्टाइल। अब देखो ये हमारा उस डिवाइडर का स्टाइल यहाँ पे ले लिया, लेकिन ये गाइज़ अभी भी बहुत ज़्यादा गैप है, तो इस गैप को हम थोड़ा कम करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम पहले इसे थोड़ा नीचे लाते हैं एंड देन हम इस डिवाइडर को थोड़ा ऊपर लाएंगे। Edit divider, advance, and then हम मार्जिन में आएंगे एंड देन मार्जिन को हम थोड़ा लेट्स से कम करते हैं। ओके, तो हमें एक्चुअली लेफ़्ट और राइट में नहीं चाहिए, तो हम यहाँ लेफ़्ट से रिमूव करेंगे, राइट से रिमूव करेंगे। तो minus eighteen, minus eighteen top bottom से हम करेंगे और हमारा ये आप देख रहे हो क्या हो रहा है, ये एक्चुअली इसका मार्जिन यहाँ पे था, लेकिन हमने इसको इसके मार्जिन से भी बाहर निकाल दिया क्योंकि यहाँ पे हमने नेगेटिव यूज़ किया। होप आप समझ पा रहे होगे, अगर नहीं तो प्लीज़ मेरा वो मार्जिन वाला जाके वीडियो देखो, मैंने बताया आपको elementor में मार्जिन और पैडिंग क्या होता है। सो आई थिंक गाइज ये सही लग रहा है, इसे हम अपडेट करते हैं और देखते हैं कैसा लग रहा है। तो हमें गाइस इसके विड्थ को थोड़ा कम करना चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे, edit divider and style, not style, content, and then यहाँ विड्थ को हम थोड़ा कम करेंगे, लेट्स से 25, अपडेट। अभी ये सही दिख रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये सेक्शन हमारा टैबलेट और फ़ोन में कैसा दिख रहा है। तो हम टैबलेट में आएंगे, टैबलेट में सही दिख रहा है, हमें इसे थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा डिवाइडर को, तो हम डिवाइडर को लेट से 29, 30 रखते हैं यहाँ पे और 35, ठीक है। एंड ये सही लग रहा है गाइस, आप चाहो तो इसे थोड़ा चेंज कर सकते हो, लेकिन ये सही है यहाँ पे, ठीक है। अब हम आते हैं फ़ोन में, तो फ़ोन में भी गाइस सही है, हमें बस थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेस करने हैं। तो हम पहले आवर सर्विसेज में आएंगे, हेडिंग, इसका साइज़ को थोड़ा यहाँ कम करेंगे, टाइपोग्राफी एंड लेट्स से इसे हम ट्राई करें कि एक लाइन में लाएँ, तो फिर 45 इज़ फाइन, ठीक है। और अब हम इसको थोड़ा ऊपर लाएंगे, तो अगेन यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक, एडिट डिवाइडर, और हम पहले इसको थोड़ा हेडिंग को थोड़ा कम करते हैं। सो फ्रॉम बॉटम से लेट्स से हम हाउ मच 30 रखते हैं, ठीक है। और टॉप से हम थोड़ा गैप देते हैं, आई थिंक टॉप से हम रहने देते हैं 50, ठीक है। इसे थोड़ा और कम करते हैं, ट्वेंटी। और अब हम डिवाइडर को थोड़ा और ऊपर लाएंगे। सो बॉटम में आके ट्वेंटी ट्वेंटी, थोड़ा और ऊपर चाहें तो हम ट्वेंटी फाइव कर सकते हैं। चलो थर्टी करते हैं, थर्टी, ठीक है। एंड अब क्या करेंगे गाइस, हम अगेन हम डिवाइडर में आएंगे, कंटेंट में आएंगे, इसके साइज़ को थोड़ा कम करते हैं, लेट्स से फोर्टी फाइव रखते हैं और fifty, fifty is fine and update. फिर गाइस हम नीचे आएंगे और इस बटन को यहाँ पे ठीक करेंगे, right click, edit button and content middle, same यहाँ पे मिडल। और अब गाइस ये काफ़ी हद तक सही लग रहा है, राइट। एंड then हम इसे यहाँ पे अपडेट करेंगे। अब देखते हैं कि ये हमारा तीनों में कैसा दिख रहा है। Desktop fine, tablet fine, mobile fine. तो गाइस यहाँ पे हमने अपना service page के हीरो पेज को बना लिया है, ठीक है। अब इसके बाद गाइस हम क्या करेंगे, हम नीचे आते हैं। सो हम अगेन अपने डेस्कटॉप वर्जन में आएंगे, सर्विस में आएंगे, उसके बाद देखते हैं कि नीचे क्या क्या है। सो यहाँ पे आवर सर्विसेज है, ऐसा ऐसा कुछ बना हुआ है, ठीक है, एंड देन दिस, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले हम इसको रिमूव करते हैं यहाँ से, ये हमें नहीं चाहिए, क्लोज़। एंड हमें ये छः चीज़ें यहाँ पे नहीं चाहिए, हम सिर्फ तीन चीज़ें यहाँ पे दे रहे हैं, लाइक हम सिर्फ तीन सर्विस यहाँ पे दे रहे हैं, तो हम ये तीन को यहाँ पे हटा देते हैं। ये मर्ज़ी आपकी, आप जो चाहो यहाँ पे एडिट कर सकते हो। एंड उसके बाद मैं चाहूँगा कि मैं इस पूरे पार्ट को ऊपर ले जाऊँ, ठीक है, यहाँ पे। सो उसके लिए गाइस एक बहुत अच्छा ट्रिक है। आप क्या करो, आप यहाँ आपको दिख रहा है एक नेविगेटर करके ऑप्शन है, आप यहाँ पे क्लिक करो तो ये आपके पूरे पेज का नेविगेशन है, ठीक है। तो हम पहले इसे यहाँ पे हटाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो हम क्या करने वाले हैं। हमारा पहला हो गया हीरो सेक्शन, ठीक है, जो कि ये है। उसके बाद है सर्विस टू, जो कि ये है। उसके बाद है ओवरव्यू, जो कि ये है। फिर है हमारा videos, time is money, location is everything. तो हमें ये तीन चीज़ ऊपर चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वीडियोस को उठाया, ऊपर डाल दिया, टाइम इज़ मनी को उठाया, वीडियो के बाद डाल दिया, एंड लोकेशन इज़ एवरीथिंग को उठाया, ऊपर डाल दिया, ठीक है। अब देखो गाइस, हमारा ये तीनों चीज़ ऊपर आ गया है और ये दो चीज़ नीचे आ गया है, ठीक है। अब ये जो ओवरव्यू वाला पार्ट है, मुझे ये इसके ऊपर चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम ओवरव्यू में आएंगे, उठाया, यहाँ छोड़ दिया, सिंपल एज दैट, ठीक है। अब हम इस तीनों को एडिट करते हैं। यहाँ पे हम इसे क्लोज़ करेंगे। यहाँ वर्ल्ड ऑफ इनोवेशन है, ठीक है, तो यहाँ हम अपना सर्विसेज यहाँ पे देंगे। सो पहले हम यहाँ पे देते हैं वेब डिज़ाइन, ठीक है, लेट्स एक काम करते हैं, हम elementor में आएंगे, व्हाट वी डू है ना, इसे राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे, यहाँ पे आएंगे पेस्ट स्टाइल, ठीक है, और इसका जो भी पैडिंग मार्जिन है वो सब यहाँ रिमूव करेंगे और यहाँ कलर को हम अभी के लिए ब्लैक करते हैं। ये देखो गाइस यहाँ सही दिख रहा है, ठीक है। इसका साइज़ को हम थोड़ा यहाँ पे बड़ा कर सकते हैं, let's say 50 would look good I think, yup. अब यहाँ पे गाइस टेक्स्ट है, टेक्स्ट के प्लेस में हम चाहेंगे यहाँ पे लेट्स सी प्रोग्रेस बार, इसे लाएंगे और यहाँ छोड़ देंगे। ये हमारा माई स्केल आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे आप डाल सकते हो आपका क्या क्या स्केल है। सो लेट्स से हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम डालेंगे एच टी एम एल, ठीक है, इसे हम रखते हैं यहाँ पे 80 एंड देन हम इसके स्टाइल को यहाँ पे चेंज करेंगे। सो स्टाइल रहेगा हमारा ग्रीन और ये जो हेडिंग है, टाइटल है, इसे हम करते हैं लेट्स से ब्लू, ठीक है। या हम हेडिंग को कम्प्लीटली हटा भी सकते हैं, हम कंटेंट में आएंगे, हेडिंग रिमूव, ठीक है। एंड ये वेब डिज़ाइनर के जगह हम अंदर पे यहाँ पे डाल सकते हैं एच टी एम एल। अभी सही है गाइस। इसे हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट करेंगे, अगेन राइट क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट करेंगे, ठीक है। इसके जगह पे हम यहाँ पे डालते हैं लेट्स से WordPress, WordPress हम 90 रखते हैं एंड देन हम यहाँ पे आते हैं एंड यहाँ पे डालेंगे हम सी एस एस, ठीक है। सो ये भी सही लग रहा है। एंड यहाँ पे आप कुछ कंटेंट रख सकते हो, तो मैं यहाँ पे कंटेंट थोड़ा कम करता हूँ, 10 से इतना रखता हूँ। और मैं काम करता हूँ, हम इस कंटेंट को ऊपर ले जाते हैं, right click, copy, right click, paste, और हम यहाँ पे इसे रिमूव करते हैं नीचे से और इसे थोड़ा और कम करते हैं। ये हमारा काफ़ी लाइट है तो इसे हम पहले ब्लैक करते हैं। एडिट टेक्स्ट एडिटर में आते हैं, स्टाइल में आते हैं, यहाँ पे आएंगे, इसे ब्लैक करेंगे, ठीक है। मैंने क्या किया, राइट क्लिक किया, एडिट टेक्स्ट एडिटर में गया, स्टाइल में गया एंड देन यहाँ पे मैंने ब्लैक चूज़ कर लिया, ठीक है। ये हमारा बन चुका है। एंड इस वॉच नाउ को यहाँ से रिमूव करते हैं, डिलीट, ठीक है। और यहाँ पे गाइस हम अपना इमेज डाल सकते हैं। सो जैसे हमने पहले किया था, यहाँ पे ऑलरेडी एक वीडियो है, इसे हम डिलीट करते हैं एंड यहाँ पे हम अपना इमेज गैलरी को डाल सकते हैं और कैराउजल डाल सकते हैं, एनीथिंग, ये लो। एंड देन यहाँ आपको चूज़ करना है जो जो आपका पोर्टफोलियो वाला इमेजेस है।
उसके बाद गाइस यहाँ पे आएंगे, इसे 300 बाई 300 करते हैं। यहाँ पे हम स्लाइड टू शो में वन करते हैं, इमेज स्ट्रेच नो, इसे हम थोड़ा बढ़ा सकते हैं, let's keep it this much, ठीक है। एरो एंड डॉट्स नन, ठीक है। एंड हम देखते हैं, हम इसे थोड़ा इसमें क्या दिया हुआ है, ओके सो हम पहले इसके कॉलम वाले मार्जिन में आएंगे, पैडिंग में आएंगे, एंड then यहाँ पे हम क्या करते हैं, लेफ़्ट से थोड़ा हमने चारों साइड से टेन टेन दे दिया है। एंड then हम यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करते हैं। सो यहाँ हमारा एक सेक्शन बन गया है। और सो हम यहाँ बटन डालना है, हमें यहाँ बटन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या करेंगे, हम अगेन यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक कॉपी, यहाँ पे आएंगे राइट क्लिक पेस्ट, तो बटन हमारा पेस्ट हो गया है, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ दो बटन चाहिए, तो हम इनर सेक्शन में आएंगे, उठा के यहाँ पे डालेंगे, एंड इस बटन को right click copy right click paste and यहाँ से रिमूव करेंगे, डिलीट। और पहले इसके कलर को हम चेंज करते हैं। सो हम क्या करेंगे, बैकग्राउंड इसका पहले ब्लू करते हैं एंड इसे हम बीच में लाते हैं हियर। एंड सेम गैस हम यहाँ पे भी डाल सकते हैं, right click copy right click paste, ठीक है। यहाँ पे हम डालेंगे कॉन्टैक्ट अस और यहाँ पे हम डालेंगे पोर्टफोलियो, ठीक है गाइस। हम देखते हैं ये कैसा दिख रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप है, हम इस गैप को यहाँ पे कम करेंगे। Right click edit button left, right click edit button right, ठीक है। और गाइस ये कलर मुझे यहाँ पे कुछ खास नहीं लग रहा है, तो हम स्टाइल में आते हैं एंड लेट्स से इसे भी हम ट्रांसपेरेंट अगर कर पाएँ तो कैसा दिखेगा, ठीक है। और हम इसे टेक्स्ट कलर को यहाँ पे हम व्हाट ग्रीन कर दें, ग्रीन। सो ये सही लग रहा है। एंड सेम केस हम यहाँ पे भी करेंगे, edit button style, background colour को हम ट्रांसपेरेंट करते हैं और ग्रीन कर दें क्या, एंड होवर करने पे इसे हम ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं, होवर ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और टेक्स्ट बन जाएगा मेरा ग्रीन। अब देखो गाइस ये सही लग रहा है। और हम यहाँ पे थोड़ा बॉर्डर भी दे देंगे, edit button border type two, ठीक है। बॉर्डर क्या रहेगा, तो बॉर्डर हम यहाँ पे ग्रीन देंगे, अब ये गाइस काफ़ी हद तक सही लग रहा है। हम यहाँ पे अपडेट करते हैं, ठीक है, और देखते हैं। सो गाइस देखो कितना सही हो गया। सो गाइस ये आपके क्रिएटिविटी पर डिपेंड करता है आप किस टाइप का इसे रखना चाहते हो, ठीक है। तो ये सही लग रहा है गाइस। अब हम क्या करेंगे, हम इस चीज़ को नीचे भी रेप्लिकेट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे, पूरे सेक्शन को यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, कॉपी करते हैं, नीचे आते हैं, राइट क्लिक करेंगे, पेस्ट करेंगे, एंड then हम इस पार्ट को यहाँ से right click delete, and then यहाँ पे हम डालेंगे ऑनलाइन ब्रांडिंग, ठीक है। एंड then आप यहाँ पे कुछ टेक्स्ट डाल सकते हो, एंड then यहाँ पे आप अपना स्किल डाल सकते हो। लाइक फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डालता हूँ एफ बी एड्स, ठीक है। यहाँ पे हम डाल सकते हैं let's say Google AdWords, and then यहाँ पे हम डाल सकते हैं digital marketing. सो ये आपके ऊपर है, आप चाहो तो आप इसे यहाँ पे रिमूव भी कर सकते हो, ये कंपलसरी नहीं है, लेकिन मुझे यहाँ पे सही लग रहा है। एंड then यहाँ पे आपको अपना पोर्टफोलियो का पिक्चर डालना होगा, ठीक है, एंड कॉन्टैक्ट अस पोर्टफोलियो, सही है। अब हम आते हैं तीसरे वाले में। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगेन हम इसे राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, पेस्ट, एंड then इसे हम यहाँ से राइट क्लिक डिलीट, एंड यहाँ पे हम डाल सकते हैं seo, ठीक है। एंड मुझे इस बार ये सब यहाँ पे नहीं चाहिए तो मैं डिलीट करता हूँ, डिलीट डिलीट, और यहाँ पे आप कुछ टेक्स्ट ही रखो। एंड then आप यहाँ पे पहले इसमें आपको यहाँ से रिमूव करते हैं, एंड यहाँ पे आप डाल सकते हो लेट्स से वीडियो, ठीक है। अब हम इसे अपडेट करते हैं और देखते हैं कि हमारा कैसा दिख रहा है। तो आप यहाँ पे आओगे, web design, online branding, SEO। So ये काफ़ी सही लग रहा है। ओके, हम देखते हैं कि हमारा फ़ोन और टैबलेट में कैसा दिख रहा है। तो हम अगेन यहाँ पे आएंगे, टैबलेट। टैबलेट में भी गाइस सही लग रहा है। हम इसका थोड़ा साइज़ यहाँ पे कम करते हैं, edit button, typography, and let's say how much, 15, 16, 17, सेवनटीन, ठीक है। Right click, copy, nope nope, आप यहाँ पे पेस्ट स्टाइल नहीं कर सकते क्योंकि इसका स्टाइल यहाँ पे अलग है। तो आपको अगेन यहाँ पे आना है, एडिट करना है एंड टाइपोग्राफी में आइए, सेवनटीन कीजिए, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे भी सेम हो गया, राइट क्लिक, एडिट, सिक्सटीन, ठीक है, फिफ्टीन, सिक्सटीन रखते हैं, ओके। और क्या करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक, कॉपी, यहाँ भी हम सिक्सटीन डालते हैं, राइट क्लिक, पेस्ट स्टाइल, और हम इसे भी यहाँ पे सिक्सटीन करते हैं, right click, edit button, typography sixteen, and then right click, copy, ऊपर गए, राइट क्लिक, पेस्ट स्टाइल, ठीक है। अब यहाँ पे आएंगे, नीचे भी, यहाँ से हम लेंगे right click, copy, right click, paste style, right click, copy, right click, paste style, ठीक है गाइस। अब ये सही लग रहा है। अब देखते हैं ये हमारा फ़ोन में कैसा दिख रहा है। यहाँ पे आएंगे मोबाइल, एंड मोबाइल में ये परफेक्टली अलाइन हो गया है, ठीक है गाइस, काफ़ी सही हो गया है, ओके। अब आता है हम इसके नीचे, तो यहाँ नीचे पे है ओवरव्यू, तो हमें ये ओवरव्यू अभी नहीं चाहिए, तो हम इस ओवरव्यू को यहाँ से रिमूव करते हैं, क्लोज़, और हम इसके जगह पे यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट फॉर्म डालते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम अपने डैशबोर्ड पे आएंगे और हम एक प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे, प्लगइन्स ऐड न्यू, यहाँ पे आएंगे, यहाँ हम लिखेंगे कॉन्टैक्ट फॉर्म और यहाँ पे हम इस कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन को इंस्टॉल करेंगे। ऐसे कि बहुत सारा फॉर्म आते हैं, जैसे डब्ल्यू पी फॉर्म्स भी है, निंजा फॉर्म्स भी है, आप यहाँ कोई भी इंस्टॉल कर सकते हो, पर मुझे कॉन्टैक्ट फॉर्म ही सही लगता है। एंड then इसे एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद गाइस हम यहाँ पे आएंगे contact and then contact forms. तो अब देखो यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म वन ऑटोमेटिकली बन गया है। इसे हम ओपन करेंगे तो अब देखो आपको यहाँ पे क्या क्या टेक्स्ट चाहिए। तो यहाँ पे नेम है, ईमेल है, सब्जेक्ट है और मैसेज है, जो कि सही लग रहा है मुझे, ठीक है। तो हम यहाँ सेव कर लेंगे इसे एंड then आपके पास ये शॉर्ट कोड आ जाएगा, या फिर आप अगर यहाँ कॉन्टैक्ट फॉर्म पे आते हो तो अब देखो यहाँ पे आपको शॉर्ट कोड मिल जाएगा। तो ये आपको कॉपी करना है, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आएंगे एंड then हम यहाँ पे एक शॉर्ट कोड डालेंगे। तो आपको यहाँ पे लिखना है शॉर्ट कोड, ठीक है, और इसे हम उठा के यहाँ पे डाल देंगे। एंड then guys यहाँ पे एंटर योर शॉर्ट कोड के प्लेस में आपको वो कॉन्टैक्ट फॉर्म का शॉर्ट कोड पेस्ट करना है। तो अब देखो यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म आ चुका है। एंड देन हम क्या करेंगे, हम इस पूरे सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे राइट क्लिक एडिट ओवरव्यू, ठीक है। एंड देन हम आ, इसे क्या करते हैं, लेट से राइट से ज़ीरो करते हैं, सो टॉप से ट्वेंटी, बॉटम से ट्वेंटी और राइट लेफ्ट से टेन टेन। तो ये भी सही दिख रहा है, हम इसे यहाँ अपडेट करते हैं।
एंड देन हम चाहे तो इसका बैकग्राउंड को भी चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे आएंगे, right click, edit overview, style, and then हम यहाँ पे ग्रेडियंट को चूज़ करेंगे। क्या रहेगा, वही हमारा जो मेन कलर है। सो हम यहाँ पे देंगे ग्रेडियंट वन, यहाँ पे देंगे ग्रेडियंट टू। और गाइस देखिए ये काफ़ी सही लग रहा है, राइट। अब हम देखते हैं कि ये हमारा फ़ोन में कैसा दिख रहा है। आप चाहो तो आप ये मैसेज वाले को हटा भी सकते हो, ठीक है। तो चलिए इसे हम रिमूव ही कर देते हैं। तो आपको यहाँ एडिट फॉर्म में आना है, कॉन्टैक्ट फॉर्म वन में आते हैं एंड देन यहाँ से हम इस मैसेज वाले को रिमूव करते हैं, या फिर यहाँ पर हम एक काम कर सकते हैं, हम इसको टेक्स्ट करते हैं। लाइक यहाँ पे टेक्स्ट है ना, सिमिलरली हम यहाँ पे भी इसको टेक्स्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट, ठीक है, एंड देन सेव करते हैं। फिर हम यहाँ पे आएंगे, डेस्कटॉप व्यू में लाते हैं, अपडेट कर लेते हैं, देखते हैं यहाँ पे कैसा दिख रहा है। तो अब देखो गाइस यहाँ पे सही लग रहा है अब, राइट। और देखते हैं फ़ोन में कैसा दिख रहा है। अभी देखो गाइस अब ये काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। अब हम चाहेंगे तो यहाँ पे ऊपर पे हेडिंग भी दे सकते हैं। डेस्कटॉप पे आते हैं और यहाँ पे एक मुझे हेडिंग चाहिए, तो आपको यहाँ से हेडिंग उठाना है एंड यहाँ पे आप डाल दो, राइट। और फिर यहाँ से हम इसे कॉपी करते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक पेस्ट स्टाइल, तो स्टाइल आ गया। एंड देन हम इसे चाहें तो यहाँ पे वाइट करते हैं, तो हम स्टाइल में आएंगे, इसे हम कंप्लीट वाइट कर देंगे और यहाँ पे हम डालेंगे जो हमारा बटन में था, शेड्यूल अ मीटिंग, ठीक, ठीक है। और अब हम इसके नीचे एक डिवाइडर देंगे, तो अगेन हम आएंगे ऊपर, इस डिवाइडर को हम कॉपी नहीं करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारा मार्जिन पैडिंग पहले से लगा हुआ है, तो हम एक नया डिवाइडर डालते हैं। तो हम यहाँ पे आएंगे डिवाइडर एंड यहाँ पे छोड़ देंगे, ठीक है। स्टाइल में आते हैं, इसके कलर को पहले वाइट करते हैं, इसका लेंथ को पहले थोड़ा कम करते हैं आई थिंक, ठीक है, और बीच में लाते हैं third how much, twenty eight is fine, और विड्थ को थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं, लेट्स से टू पॉइंट फाइव, ठीक है। और अब इसका गैप को कम करते हैं, ठीक है गाइस, एंड देन अपडेट. अब देखते हैं कैसा दिख रहा है। सो, ये अभी सही लग रहा है। आप चाहो तो आप अगेन इसको थोड़ा ऊपर कर सकते हो, ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। अब आप सीख चुके हो कि आपको कैसे मार्जिन और पैडिंग से खेलना है, ठीक है। अब हम गाइस इसके नीचे आते हैं, तो यहाँ हम चलिए अपना जो भी सर्विस है यहाँ पे डाल देते हैं। सो वेब डिज़ाइन, ठीक है इस अब ये काफ़ी सही लग रहा है। आप चाहो तो इसे हटा भी सकते हो, पर मैं अभी के लिए इसे यहाँ पे रहने दे रहा हूँ, ठीक है। और गाइस हम सारे बटन्स और सारे जगह पे हम लिंक डालेंगे, आप वेट करो, मुझे मालूम है कि वो सब पेंडिंग है, ठीक है। मेरा प्लान है कि मैं एक बार जब सारा पेजेस बना लूँगा उसके बाद मैं सारे बटन्स में लिंक डालना स्टार्ट करूँगा, ठीक है। अब ये गाइस हमारा फाइनली पूरा का पूरा Service Page बन चुका है। एक बार हम इसे अपडेट करते हैं और देखते हैं तीनों जगह कैसा लग रहा है। तो पहला हो गया हमारा ये, आ, पीसी, दूसरा आते हैं टैबलेट, यहाँ भी गाइस सही लग रहा है। ओके सो गाइस अब देखो काफ़ी ज़्यादा गैप है ये ऊपर नीचे पे, राइट। तो हम इस गैप को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगेन डेस्कटॉप पे आएंगे, ऊपर आएंगे, ठीक है, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, एडिट वीडियो, ठीक है, एंड then हम एडवांस में आते हैं। तो अब देखो यहाँ पे टॉप में 70 और बॉटम में 40 इन्होंने लगा रखा है, तो हम टॉप में 20 करते हैं एंड बॉटम में भी 20 करते हैं। तो देखो ये थोड़ा ऊपर आ गया। और अब हम सेम चीज़ तीनों में डालेंगे, आई मीन दोनों में डालेंगे। Right click, copy, right click, paste style, right click, paste style and it's done. अब देखते हैं ये हमारा फ़ोन में कैसा दिख रहा है। तो ओके ओके सो गाइस यहाँ पे हमारा थोड़ा सीक्वेंस ऊपर नीचे हो रहा है, तो हम उसे पहले फिक्स करते हैं एंड ये डिज़ाइन का स्पेलिंग भी फिक्स करेंगे। तो हम यहाँ पे आते हैं डेस्कटॉप, ठीक है। सो गाइस बेसिकली क्या होता है कि आप देखोगे यहाँ पे इमेज है, यहाँ पे हमारा टेक्स्ट है, तो फ़ोन में सीक्वेंशियल आता है, लाइक पहले ये पार्ट आएगा, देन ये पार्ट आएगा, फिर ये पार्ट आएगा, देन ये पार्ट आएगा। तो क्या हो रहा है कि हमारा ये हेडिंग ऊपर नीचे हो जा रहा है। तो हमें इसको फिक्स करने के लिए हमें एक कंप्लीट नया हेडिंग बनाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, हम इस प्लस में आएंगे, ठीक है, एंड यहाँ पे हेडिंग को उठाएंगे, यहाँ पे छोड़ देंगे। देन इसमें आएंगे, right click, copy, right click, paste, ठीक है, और हम इस हेडिंग को यहाँ से रिमूव करेंगे, डिलीट। तो अब हमारा यहाँ पे एक, एक हेडिंग आ गया इस दोनों के लिए। अब हम यहाँ से इस हेडिंग को रिमूव करते हैं, डिलीट, ठीक है। सिमिलरली गाइस हमें ये चीज़ तीनों में करना होगा। तो अगेन हम यहाँ पे आते हैं, राइट क्लिक, कॉपी, ठीक है गाइस। तो हमने तीनों में एक, अ, प्रॉपर हेडिंग दे दिया है और अब हम इसके नीचे डिवाइडर भी डाल सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे यू नो डिज़ाइनिंग एंडलेस है, आप जितना करोगे उतना कम है। <laughs> बट मैं एक और चीज़ कर ही देता हूँ, ठीक है, एंड देन हम इसे क्विकली यहाँ पे सेटअप करते हैं।
ठीक है। तो गाइस हम यहाँ क्या करेंगे, इस हेडिंग का मार्जिन को यहाँ पे माइनस फिफ्टीन रखेंगे, ठीक है। और ये चीज़ हम तीनों में करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक पेस्ट, ठीक है। एंड हम इसका साइज़ यहाँ कम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम इसको अपडेट करते हैं और देखते हैं हमारा कैसा लग रहा है। यहाँ पर रिफ़्रेश करते हैं। अभी गाइस देखो ये थोड़ा चेंज हो गया है, लेकिन ये भी हमारा काफ़ी सही लग रहा है guys. Web design, online branding, S E O, right. और हम देखते हैं ये हमारा टैबलेट में कैसा दिख रहा है, यहाँ भी सही लग रहा है, एंड मोबाइल में कैसा दिख रहा है। अब मोबाइल में काफ़ी सही हो गया है। ऑल्सो गाइस अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे हमने तीन सर्विसेज बनाए हैं, web design, online branding and SEO, लेकिन यहाँ पे हमने सिर्फ दो सर्विस दे रखा है। तो हमें यहाँ पे सब मेनू में एक और सर्विस को ऐड करना है। सो उसके लिए हम एक और पेजेस बना सकते हैं, या फिर गाइस हमारे पास एक और ट्रिक है। तो गाइस यहाँ हमारा मेन मोटिव ये है कि अगर यूज़र किसी पे भी क्लिक करे तो वो सीधे आवर सर्विसेज पेज पे ही लैंड करे। तो उसके लिए गाइस मैं आपको एक बहुत अच्छा ट्रिक बताता हूँ। आप क्या करो, आप डैशबोर्ड पे आओ, आप पहले वो सारे पेजेस को रिमूव कर दो जो हमने सब मेनू में बनाया था। तो यहाँ पे हमारा वेब डिज़ाइन है एंड ऑनलाइन ब्रांडिंग है। तो हम क्या करेंगे, check check, move to trash, apply. अब यहाँ पे आओ, अब देखो ये गायब हो गया है, राइट। अब हम क्या करेंगे, आप नीचे आओ, अपीयरेंस मेनू, यहाँ बोल रहा है कि ये दोनों अब एग्जिस्ट नहीं करता है, तो हम इसे यहाँ पे रिमूव कर देंगे, रिमूव रिमूव, ठीक है। अब आप यहाँ पे आओ, कस्टम लिंक्स, ठीक है, एंड यहाँ पे आप दो अपना वेब डिज़ाइन, और हम यहाँ पे service page का लिंक को कॉपी करेंगे, यहाँ पेस्ट, ऐड मेनू। ये देखो गाइस यहाँ पे आ गया वेब डिज़ाइन। इसे हम service page के नीचे लगा देंगे सब मेनू में, ठीक है। सिमिलरली फॉर SEO link गया, ऐड मेनू, एंड इसे हम यहाँ लगा देंगे, and similarly for online branding. अब देखिए आप गाइस यहाँ हम इसे रिफ़्रेश करेंगे एंड let's say यहाँ पे कोई इंसान वेब डिज़ाइन में आएगा तो वो इस पेज पे लैंड अप करेगा, कोई इंसान seo पे आएगा तो भी इसी पेज पे लैंड अप करेगा। सो गाइस इसी तरह हम यहाँ पे सब मेनू में अपना डायरेक्ट लिंक भी दे सकते हैं। होप गाइस आप लोग इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखे होंगे और मैं देखा कि हमने एक फ्री टूल और फ्री टेम्पलेट को यूज़ करके एक परफेक्ट service page कैसे बना सकते हैं, right. And I know guys कि वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, पर ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है। अब आप लोग जाओ और प्रैक्टिस करो और हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।
सो गाइस, मुझे उम्मीद है कि आप लोग परफेक्ट service page बनाना सीख गए होंगे। एंड गाइस, अगले वीडियो में हम बात करें कि हम एक पोर्टफोलियो पेज कैसे बनाएंगे, क्योंकि आप जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो आपको उसका example you know sort of proof आपको दिखाना होगा क्लाइंट को, तो उसके लिए आपको पोर्टफोलियो पेज भी बनाना बहुत ज़रूरी है। तो गाइस, अगले वीडियो में हम वही देखेंगे। एंड गाइस, अगर वीडियो सही लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें एंड उस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाला कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। Thank you for watching guys, see you next time, take care.